किर को नूम से तो मांच आड़े ओडे एम से राम भो है निसके वाजोन यह ते क्रोमिक काथ कुही वैले ने ना कुपोमा से ना अलेल लिक अने एतला लेकाने कासूरी मेथी की मठ्रे बनाना बहुत ही एजी है तो सबसे पहले हम कसूरी मेथी की मठ्रे बनाने के लिए आठे को सेट करेंगे मेंने 2500 ग्राम मेदा लिया है जिसमें मैंने थोड़ी सी आजवाइन मिलाई है और शादनो सार नमग मिला करके करीब 100-100-150 ग्राम एपनेद घी मिला करके और दोनों हाथों से इसे अच्छे से मसलना है और इस प्रॉसस को तब तक रिपीट करना है जब तक कि हमारे आटे के लड़ू ना बनने लगें अब इसमें मैं 500 ग्राम मेथी की पत्तो को बारी काट करके इसमें मिला रहे हूं और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी लगा करके मैं एक डू तयार करूंगी कि इसे अच्छे से मुक्यां लगाते हुए और इसी तरह से अंदर की तरह रोल करते हुए दो चार बार मैं इस प्रोसेस को रिपीट करूंगी और जब आटा हमारा सेट हो जाएगा तो इसे में 20-25 मिनिट के रेस्ट करने की रख दूँगी पाद लेनी होऊँगी और इस रोल से मैं चूटी-चूटी लोईयां कट कर लोगी बहुत ही चूटी-चूटी लोईयां कट करनी है पानी पूरी के लिए लोईया लेनी होंगी उत्ती बड़ी ही लोईया हम लेंगे और इस लोई को हम अपने चकले पर ऐसे घुमा करके और अपनी हथेलियों से प्रेस करके एक मठरी तयार करेंगा और फॉक्से इसमें पिंच कर देंगे जिससे कि फूल लेना पएं कडायमें घीह अल्रेडी गरम हो चुका है इसमें एक करके हम मठरीयों को डालेंगे और मौडरेट फ्लेवगा इसे हम गडलडन ब्राउन होने धुलेंगे ध्यान रहे कि मठो को बहुत जाद़ा नहीं सेकना है क्योंकि इसमें कसूरी मेथी मिली हुई है sorry मेथी के भूनेंगे तो इसका जो स्वात है वो क्यासेला को जाएगा। सूसे लिगलेचे से छाटने इसने कैश female गूंतबें ao joking others कि हमारी अब तयार हो चुकी है अब इन्हें अच्छे से हमें चानते हुए एक अलग प्लेट में निकाल लेना है जब मत्रिया हमारी थेंडी हो जाएगी तो इसे हम सेर्विंग बॉल में निकाल करके अपने गेस्ट को सर्व करेंगे इस होली आप भी बनाएए मिथी की मत्री और बन जाएए अपने महमारों की रॉक स्टार पर उससे पहले अगर आपको हमारी रेस्पीज पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भोले मत्रीक ब्सक्राइब चैनल भाज़ी आपा आपको सिदो нес में हैं राचा जापri अव.. जवनियको उल्म टेक्षक